जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel PCS BABA में। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि JPSC ने मात्र दो सौ बावन दिन में रिज़ल्ट दे दिया है, जिसमें टोटल 252 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है और टॉपर रही है सावित्री कुमारी, और ये बहुत ही गर्व की बात है। साथ ही एक और गर्व की बात है कि टॉप 10 पोजीशन में जो तीन है वो वुमेन कैंडिडेट को, वो फीमेल कैंडिडेट को मिला है। तो आगे जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए बहुत ही बड़ा मोटिवेशन के रूप में यह साबित होगा कि आगे जाके वे सावित्री कुमारी को एक मोटिवेशन की तरह लेके अपनी तैयारी को एक तेज़ धार दे सकेंगे। तो बाकी आपने रिज़ल्ट देख ही लिया होगा, बहुत ही स्पीड से इस बार पूरा का पूरा प्रोसीजर हुआ, प्री हुआ, कुछ कन्फ्लिक्ट आई थी लेकिन मेंस हो गया टाइम पे, फिर बहुत ही जल्द इंटरव्यू कंडक्ट करा लिया गया, फिर फाइनली आपका बहुत ही कम टाइम में रिज़ल्ट को रिलीज़ कर दिया गया। तो आज हम बात करेंगे, आज मैं बात करूंगा 550 बच्चों की। जी हाँ दोस्तों, 550 स्टूडेंट की। टोटल जो स्टूडेंट अपीयर हुए थे इंटरव्यू के लिए वो थे 801, और जिनमें से 252 लोगों का सिलेक्शन हुआ और बाकी जो साढ़े पाँच सौ लड़के, अगर एग्जैक्ट बोलो तो 549 जो स्टूडेंट थे वे आउट ऑफ रेस हो गए, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो आज हम बात करेंगे उनके रिगार्डिंग। ये पूरा का पूरा वीडियो उनके लिए है, उनको डेडिकेटेड है, क्योंकि उन 801 लड़कों में मैं भी एक था। जी हाँ दोस्तों, मैंने भी इंटरव्यू दिया था, मेरा इंटरव्यू था 13 को, और फाइनली मेरा भी नाम इस लिस्ट में नहीं है। तो अब बात करते हैं कि आगे का हमारा जो रास्ता है, आगे हमें क्या करना चाहिए। दो तीन ऑप्शन है। एक, डिप्रेस्ड हो जाओ, दुखी हो जाओ, छोड़ छाड़ दो, निगेटिविटी दिमाग में भर लो, पड़ोसी क्या बोल रहा, बगल वाला क्या बोल रहा कि ये हो गया वो हो गया, कुछ नहीं कर पाओगे, इस तरह के बात को दिमाग में घुसा लो और अपनी ज़िंदगी खुद बर्बाद कर लो। बाकी मार्केट में बहुत तरह की हवा चल रही है कि सीट बिक चुके हैं, इतना सेटिंग हुआ, मेंस में धांधली हुआ, इंटरव्यू में धांधली हुआ, लेकिन अभी आपको इन सब चीज़ों में नहीं पड़ना है, क्योंकि ये सब बस हवा में बात की जा रही है। जब तक आपके मेंस के मार्क्स नहीं आते, इंटरव्यू का मार्क्स नहीं आता, तब तक इन सब बातों को सुनना या इनको दिमाग में रखना भी एक बहुत ही मूर्खतापूर्ण बात होगी। तो इन सब में आप ना पड़े। अब रिज़ल्ट नहीं हुआ है, 365 दिन की मेहनत, और कई लोगों की तो साल दो साल की मेहनत, कुछ लोगों का छः महीना का मेहनत, जो भी हो, लेकिन मेहनत सभी लोगों ने किया। 24-24 घंटे में 12 घंटे, 16 घंटे, 18-18 घंटे तक लोगों ने पढ़ा है, और फाइनली सिलेक्शन ना होना, लिस्ट में नाम ना होना, ये बहुत ही दुख की बात है। पीड़ा होती है, दर्द होता है, और वो होगा और वो स्वाभाविक है। लेकिन क्या हम इसी के साथ जीते रहे? नहीं। दर्द हुआ, दुख हुआ, खूब रो, कमरा बंद कर लो, रोते रहो, बिस्तर भिंगा दो, तकिया भिंगा दो, लेकिन अगले दिन बाउंस बैक। फिर हमें अगले दिन आगे बढ़ना होगा, आगे लड़ना होगा, क्योंकि ये जंग है और जंग की फिर से आगाज हो गई है। बहुत जल्द आपका एग्ज़ामिनेशन होने वाला है एलेवेंथ JPSC का। अब आप जो बाकी लोग दौड़ रहे हैं कि नोटिफिकेशन कब आएगा, एग्ज़ामिनेशन कब होगी, अब आप भी अगर उस गधे दौड़ में दौड़ना चाहते हो तो खुशी से दौड़ सकते हो, लेकिन वो बहुत ही मूर्खतापूर्ण कार्य है। नोटिफिकेशन कभी भी आए, आपको क्या मतलब है? आपको अगर दो महीना दे ही दिया JPSC ने तो आप क्या उखाड़ लोगे? आपने जो ये रिज़ल्ट देखा उसमें आपको पता चल गया होगा कि ये एक महीना या दो महीना पढ़ के रिज़ल्ट नहीं आ सकता है। ये लगभग छः महीना साल भर की कड़ी तपस्या, कड़ी मेहनत का ही परिणाम होता है। एक दिन में वन नाइट स्टडी करके आप इसमें रिज़ल्ट नहीं ला सकते हो। इसलिए अभी न्यूज़ में, फेसबुक में, यूट्यूब में इन सब चीज़ों के पीछे मत पड़ो कि नोटिफिकेशन कब आएगा तो तब हम तैयारी करेंगे। जो नए स्टूडेंट उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, और जो पुराने स्टूडेंट उनको पता है कैसे करना है, लेकिन बस आपको ये करना है कि अभी निगेटिविटी से दूर रहना है। जब तक आपके मार्क्स ना आ जाए, बस अभी रिज़ल्ट को एक्सेप्ट करो कि यस I am out, मेरा नहीं हुआ, बस ख़त्म। जिस दिन मेरा रिज़ल्ट आएगा मैं एनालाइज करूँगा कि मैं मेंस में पीछे था या इंटरव्यू में पीछे था, आखिर मैं लैक कहाँ कर रहा था, फिर ऐड ऑन करूँगा, इम्प्रूव करूँगा और फाइनली I will succeed. और इस बीच में जितने भी निगेटिव एनर्जी है उनसे दूर रहना है। और जो भी नए स्टूडेंट है अभी से मेंस लेवल पे तैयारी शुरू कर दो, साथ साथ प्रीलिम्स की भी तैयारी करो और एग्ज़ामिनेशन के निकलने का, फॉर्म के निकलने का, इस तरह का कोई भी इंतज़ार मत करो। तो आज का वीडियो बस इसी चीज़ के लिए था कि हमें किसी भी हाल में झुकना नहीं है, रुकना नहीं है, जागना है, उठना है और दुगने स्पीड से भागना है। जोहार दोस्तों।